Start. सबसे पहले मैं आपको, माननीय अध्यक्ष महोदय को, उपाध्यक्ष महोदय को और सभापति जी एवं उन लोगों को जो यहाँ पर उपस्थित हैं, इस बात के लिए धन्यवाद देना चाहता हूँ, बधाई देना चाहता हूँ कि सरकार नदियों को प्रदूषण मुक्त करने के लिए एक समग्र महत्वाकांक्षी योजना शीघ्र लाने का विचार कर रही है। आज आपको मालूम होना चाहिए कि हमारे देश के अंदर जल प्रदूषण की समस्या एक गंभीर रूप धारण कर चुकी है। इस समस्या को दृष्टिगत रखते हुए हिंदुस्तान की समस्त नदियों को प्रदूषण से बचाने के लिए महत्वाकांक्षी कार्य योजना सरकार की तरफ से तैयार कर ली गई है। आज प्रातःकाल केंद्रीय मंत्रिमंडल तैयार की गई इस योजना पर अपनी सहमति देने के लिए विचार करने जा रहा है। मुझे आशा है कि कल तक इसको मंजूरी दे दी जाएगी। मैं आपको इस योजना पर आने वाली लागत के बारे में बताना चाहता हूं कि अनुमानित तौर पर लगभग 772 करोड़ रुपए आने की संभावना हो सकती है। इस कार्य योजना के तहत कई नदियों के प्रदूषण रोकने के लिए और नगरों की नदियों के जल को प्रदूषण मुक्त करने के लिए प्रभावी ढंग से कार्रवाई की जाएगी। ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि इस कार्य योजना को केंद्र द्वारा प्रायोजित योजना के रूप में अपनाया जाएगा। मेरे ख्याल से संबद्ध राज्य को भी कुल लागत राशि का आधा खर्च उठाना पड़ सकता है। नदियों के संरक्षण की व्यापक कार्य योजना से यमुना, गंडक, कोसी, नर्मदा, कावेरी, घाघरा आदि नदियों को भी गंगा कार्य योजना से जोड़ दिया जाएगा। यह हमारे लिए प्रसन्नता की बात है कि सरकार ने इस पर अमल के लिए राष्ट्रीय प्राधिकरण और संचालन समिति गठित करने का भी फैसला किया है। मुझे विश्वास है कि प्रदूषण रहित जल उपलब्ध कराने वाली इस कार्य योजना के दूसरे तीसरे चरण के लिए भी गठित समिति द्वारा 235 करोड़ रुपए स्वीकृत कराए जाने का प्रयास किया जाएगा। इस योजना पर जो भी खर्च होगा उसका आधा खर्च राज्य सरकार वहन करेगी और बाकी का खर्च केंद्र सरकार द्वारा वहन किया जाएगा। मंत्रिमंडल को करना होगा और हम सब लोगों को एकजुट होकर यह कार्य करना चाहिए। मुझको, आपको तथा उनको और हम सबको इस बात के लिए तैयार होना चाहिए कि हमें इस बात को पूरे समाज के अंदर फैलाना होगा और उनके दिलों में यह बात घर कराना है कि जब हम सब मिलकर कुछ करेंगे तभी समाज का भला होगा, देश का भला होगा। अगर एक दूसरे के इंतज़ार में हम बैठे रहेंगे तो इस समस्या से कभी भी छुटकारा नहीं मिल पाएगा। महाशय जी, मैं आपका स्वागत करता हूं कि आपने मुझे बोलने का मौका दिया है। यह बिल यहाँ पर लाया गया है, वह अति महत्वपूर्ण बिल है। उसको देखकर आपको पता लगेगा कि किस प्रकार से आज हमारे देश के अमीर गरीब लोगों का शोषण कर रहे हैं। आज हमारे देश में जो बेकारी की समस्या है।